दोस्तों क्या आप भी बूमाइक रन करने पर यह api.ms.bin.crt.l1.1.0.dll फैल का एरर पा रहे हैं अगर हां तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे यह देखते हैं दिये गई डेस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है वहां से यह दोनों फाइल है आप डाउनलोड कर लिजी और 32-bit वाले फोल्डर में से जो फाइल है उसको आपको कॉपी करना है c drive के अंदर windows के अंदर sysvow 64 folder के अंदर पेस्ट कर देना है और यह जो 64-bit वाली फाइल है इसको कॉपी करना है और system 32 वाले फोल्डर में पेस्ट कर देना है इसके बाद यह vc-readist x64.exe को रन करना है यह description में मैंने link दे दिया है आप वहाँ से download कर लिजेगा अपने windows के according 64-bit है या 32-bit है जो आपकी USA उसके according I agree install पे click करना है यह installation में कुछ time लेगा तो तब तक हम वीडियो को pause करते हैं और complete होने पे आते हैं वापस करना है कि इस्टालेशन कंप्लीट होने पर रिस्टार्ट पर क्लिक करना है देखिए computer रिस्टार्ट हो चुका है अब हम इस पर क्लिक करते हैं बूमाइक पर और यह देखिए हमारा बूमाइक क्लाइंट वर्क कर रहा है तो देखा दोस्तों आपने केस प्रोडम को उने कैसे सुल्व किया दोस्तों आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तेसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और वाल आइकन को भी क्लिक कर देखिए कर दोस्तों आपको दोस्तों आपको याल आपको पसंदी आपको दोस्तों आपको